हाय दोस्तों, Technical Manish में फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। सो आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि IRCTC का डॉर्मेट्री या फिर retiring room आप कैसे Book कर सकते हैं। IRCTC का retiring room और डॉर्मेट्री जो होता है बाहर के होटल और डॉर्मेट्री के मुकाबले काफ़ी कम रुपए में आपको IRCTC प्रोवाइड कर देती है। बात रही इसकी बुकिंग कैसे करेंगे, बुकिंग आप ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों तरीके से कर सकते हैं। ऑफलाइन में क्या होगा कि आपको उस स्टेशन पे जाना होगा, वहाँ पे डॉर्मेट्री का पता करना होगा, फिर देन उसके बाद उस ऑफिस में जाकर के आप बुकिंग वगैरह कर सकते हैं। ऑनलाइन जो कि अभी आपको आगे बताने वाला हूँ। और एक फ़ायदा आपको ऑनलाइन बुकिंग करने का ये भी है कि एक्चुअली हर स्टेशन पे, हर प्लेटफॉर्म पे डॉर्मेट्री नहीं होता है, किसी किसी स्टेशन पे डॉर्मेट्री की फैसिलिटी नहीं भी होती है। तो अगर आप ऑफलाइन कहीं भी कहीं भी जा रहे हैं, अगर आप वहाँ पे जाके फिजिकली चेक करते हैं तो आपको परेशानी भी काफ़ी ज़्यादा होगी और आपको निराश भी होना पड़ेगा। इसलिए जाकर के मैं सजेस्ट करूँगा जब भी आप कहीं भी ट्रैवल करते हैं तो आप हमेशा डॉर्मेट्री या फिर IRCTC का retiring room online booking करें। ऑनलाइन बुकिंग में क्या होगा कि आप पीएनआर नंबर डाल करके जैसे आप चेक करेंगे तो आपको ये चीज़ बता दिया जाएगा कि उस स्टेशन पर डॉर्मेट्री या फिर retiring room की फैसिलिटी है कि नहीं है। अगर होगी तो आप बुकिंग कर लेंगे, नहीं होगी तो फिर आपको वहाँ पर भटकने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी। ठीक है, तो चलिए ये होगी ज्ञान की बातें। अब बात रही कि हम इस पेज वगैरह पे कैसे आएंगे, तो इसके लिए सिंपली हम चलते हैं, शुरुआत से शुरू करते हैं ताकि आपको अच्छी तरीके से समझ में आए। तो मैं यहाँ पे एक नए पेज में ओपन हूँ, आपको गूगल पे टाइप करना है IRCTC retiring room, आपको एंटर करना है। एंटर करने के बाद जो सबसे पहला टॉप वाला वेबसाइट मिलेगा इस पर आपको क्लिक कर देना है। ओके, इस वाले पे आ जाने के बाद आपको यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन मिल जाता है पीएनआर नंबर डालने का। तो यहाँ पे आपको जो टिकट पे 10 अंकों का पीएनआर नंबर होता है उस पीएनआर नंबर को आपको डालना है यहाँ पे और सर्च पे क्लिक करना है। सर्च पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको लॉगिन आईडी पूछा जाएगा IRCTC का, अगर है तो आप यहाँ पे डाल सकते हैं, अगर नहीं है आपके पास में तो गेस्ट लॉगिन पे आपको क्लिक करना है। आपको अपना ईमेल आईडी यहाँ पे डालना है, आपका फ़ोन नंबर डालना है और लॉगिन पे क्लिक करना है। ओके, तो हम यहाँ पे लॉगिन हो चुके हैं और हमारे सामने कुछ डिटेल्स भी आ रही है। अब जा करके यहाँ पे सबसे पहले ये सेलेक्ट करना है आपको जहाँ से आप बोर्ड कर रहे हैं ट्रेन में उस स्टेशन पे आपको चाहिए डॉर्मेट्री की फैसिलिटी या फिर जहां आप जा रहे हैं वहां के लिए चाहिए। तो यहाँ पे ओरिजिन और डेस्टिनेशन दोनों है। मेरे कंडीशन में क्या है कि मुझे जहां से मेरी ट्रेन खुलती है वहीं पे चाहिए, बिकॉज क्या है कि मैं कहीं से ट्रेवल करके आ रहा हूँ त्रिवेंद्रम, तो यहाँ पे मुझे स्टे करना है। ठीक है, लेकिन आपके केस में 95+ परसेंट तक होगा कि आप जहाँ जा रहे हैं वहीं पे ही आपकी डॉर्मेट्री होगी। ठीक है, इस तरीके से आप सेलेक्ट करेंगे। फिलहाल मैं सोर्स स्टेशन पे कर रहा हूँ जहाँ से मैं बोर्ड करूँगा इस ट्रेन को। ठीक है, तो सोर्स और डेस्टिनेशन का आप ध्यान रखेंगे। अब जाकर के आपको क्या करना है, यहाँ पे चेक इन डेट आपको सेलेक्ट करना है कि कौन सी डेट में आपको चेक इन करना है, तो वो यहाँ डेट यहाँ पे सेलेक्ट करना है। चेकआउट डेट आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे बेड टाइप, किस टाइप का डॉर्मेट्री चाहिए, डबल बेड चाहिए, क्या चाहिए, सिंगल चाहिए, उस टाइप से आप यहाँ पे कर सकते हैं। फिलहाल मेरे को डॉर्मेट्री चाहिए, यहाँ पे ऑल ही रहने देते हैं, नॉन एसी या एसी जो भी होगा मुझे मिल जाएगा। और उसके बाद यहाँ पे हम जनरल कर देंगे। ठीक है, यहाँ पे हमने ये चीज़ डिटेल्स भर दी। चेक अवेलेबिलिटी पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे ओके करेंगे।
और जो भी आप देख सकते हैं, जो भी डिटेल्स यहाँ पे आनी है वो सारी की सारी जितनी भी डॉर्मेट्री खाली है वो सारी की सारी डॉर्मेट्री जो हमारे सामने यहाँ पे आ चुकी है। एक बार मैं स्लो मोशन में कर दूँ, देखो जितनी डॉर्मेट्री है, इतनी सारी डॉर्मेट्री जो खाली है उसकी सारी लिस्ट है। अब यहाँ पे भी आ जाता है कि आपको सबसे पहले तो आपको एक डॉर्मेट्री सेलेक्ट कर लेना, ये हमने टिक कर लिया डॉर्मेट्री, ठीक है, ग्यारह डी ए जी करके है, ठीक है। अब जा करके यहाँ पे ये भी चीज़ देख लीजिए कि ए सी है नॉन ए सी है, तो यहाँ पे आपको सारा कुछ शो हो जाएगा। एक चीज़ और यहाँ पे आ जाता है स्लो ड्यूरेशन। अब यहाँ पे थोड़ा सा बहुत लोगों को कन्फ्यूजन हो जाता है। एक्चुअली थोड़ा सा ये वीडियो लंबा हो जाए तो माफ़ कीजिएगा, लेकिन थोड़ा सा मैं डिटेल में आपको जानकारी दे दूँ बिकॉज मैंने कई बार मेरे साथ ऐसा हुआ है। अब देखिए जैसे यहाँ पे एक टाइमिंग दिया गया है सात बजे से लेकर के सात बजे तक, यानी सुबह सात से लेकर शाम तक, ठीक है, शाम सात से लेकर के सुबह सात तक, ठीक है। तो ये चीज़ क्या होता है कि कहीं जगह कई स्टेट कई सिटी के डॉर्मेट्री या retiring room ऐसे हैं जहाँ पे कि आपको ये टाइमिंग बाउंडेशन नहीं होता है, वहाँ पे आप अपने अकॉर्डिंग टाइम सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि आप पाँच बजे से चाहते हैं डॉर्मेट्री, छः बजे से, सात बजे से, आठ बजे से, बारह बजे से, जिस टाइम से आप चाहते हैं उस अकॉर्डिंग आप टाइम ड्यूरेशन सेलेक्ट कर सकते हैं। कुछ सिटी के रेलवे स्टेशन या डॉर्मेट्री में ऐसा सिस्टम होता है वो फिक्स होता है, कहीं पे सात बजे से स्टार्ट हो जाता है, कहीं पे आठ बजे से स्टार्ट हो जाता है। तो ठीक है, हर सिटी हर स्टेट का डॉर्मेट्री के लिए अलग अलग रूल हो सकता है। अब आपको यहाँ पे डिसाइड करना है कि आपको कितने घंटे के लिए चाहिए, बारह घंटे के लिए चाहिए, चौबीस घंटे के लिए चाहिए, ठीक है, वो यहाँ पे क्लियर है। तो बारह घंटे में भी आपको ध्यान रखना है कि जैसे एक एग्जाम्पल के तौर पर पहले आप ये देख लीजिए, जैसे मान लीजिए मैं बारह तारीख का सत्ताईस तारीख को सुबह सात बजे का टाइमिंग है, ठीक है, सेवन ए एम, सुबह सात बजे से लेकर के सत्ताईस तारीख के रात को आठ बजे तक हम ये बुकिंग कर सकते हैं। अगर मेरे को लगता है कि मैं सत्ताईस तारीख की रात से लेकर के अट्ठाईस तारीख की सुबह तक बुकिंग करूंगा, तो उसके लिए देखिए ये वाला है आपका, यहाँ पे आप कंफ्यूज मत होइएगा। देखिए सत्ताईस तारीख की शाम उन्नीस है, उन्नीस यानी रेलवे के टाइम के अकॉर्डिंग शाम के सात बज गए, और हम अट्ठाईस तारीख की सुबह सुबह सात बजे, तो ये आपका हो गया, दोनों कॉम्बिनेशन में दिए गए हैं यहाँ पे। और अगर आपको पूरे के पूरे चौबीस घंटे के लिए चाहिए तो इसमें कोई भी बाउंड वो नहीं है, यहाँ पे आपको सुबह सात से लेकर के अगले दिन सुबह सात बजे तक का आपका होगा। और बस इसके बाद आपको क्या करना है, प्रोसीड पे क्लिक कर देना है। अब नीचे आपको आना है, नीचे आने के बाद आपको यहाँ पे जो भी पैसेंजर, जो भी बंदे वहाँ पे स्टे करने वाले हैं उसका यहाँ पे फुल नेम आपको एंटर करना है। तो मैं यहाँ पे अपना नाम एंटर करता हूँ। उसके बाद मैं आपको बता देता हूँ जो ईमेल आईडी तभी हमने डाला था वो यहाँ पे आ ही गया, Mobile नंबर आ चुका है, कंट्री यहाँ पे आपको अपना स्टेट सेलेक्ट कर देना है, कौन से स्टेट से आप सिटी से आ रहे हैं, ठीक है। एक मिनट, यहाँ पे आपको स्टेट नेम डाल देना है, कहाँ से आप हैं, सिटी का नाम डाल देना है, कहाँ से आप आ रहे हैं। यहाँ पे आपको कंप्लीट एड्रेस एंटर करना है, आपका एरिया का पिन कोड एंटर करना है, आपके पास में आईडी कौन सी है तो उसके लिए आप यहाँ पे देखिए सेलेक्ट करें तो कोई भी आपके पास एक आईडी होनी चाहिए, उस आईडी को आपको यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है और उसके बाद उसका नंबर आपको यहाँ पे एंटर करना है। तो चलिए सारे डिटेल्स को पहले मैं फिल कर लेता हूँ। ओके, तो हमने यहाँ पे सारे डिटेल्स को कम्प्लीटली फिल कर दिया है। चलिए प्रोसीड पे क्लिक करते हैं। चलिए ये सारा कुछ चेक करने के बाद आपको कर देना है मेक पेमेंट पे क्लिक, और यहाँ पे आपको अपने Mobile नंबर पे एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी को आपको यहाँ पे एंटर करना है। ओके, तो हमने यहाँ पे ओटीपी डाल दिया है। चलिए वेरीफाई पे क्लिक करते हैं। अब आपको यहाँ पे दिए गए किसी भी पेमेंट ऑप्शन के जरिए आपको पेमेंट कर देना है। एक चीज़ मैं आपको बता नहीं पाया पेमेंट का, एक्चुअली ये देखिए दो सौ चालीस रुपये का मुझे पेमेंट करना है, जो कि उसी डॉर्मेट्री वाले पेज पे आपको इस टाइप कॉलम में आपको यहाँ पे नज़र आएगा, तो आप वहाँ पे देख सकते हैं कि आपको कितने रुपए का चार्ज पड़ रहा है। ठीक है, सॉरी मैंने वो आपको दिखा नहीं पाया। चलिए, और चलिए मैं यहाँ पे पेमेंट कर देता हूँ। ओके, पेमेंट सक्सेसफुल हो चुका है और यहाँ पे आपको कुछ भी छेड़छाड़ नहीं करना है, तुरंत में हो जाएगा कुछ, बस। ओके, अभी देखिए एक चीज़ यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे आपको बैक हुक नहीं करना। अभी यहाँ पे देखिए एक चीज़, your ticket is under process, और यहाँ पे देखिए नॉट बुकड है। ठीक है, कुछ टाइम आपको यहाँ पे वेट करना है इसी पेज पे, ये ऑटोमेटिक से यहाँ पे कंफर्म लिखा आ जाएगा और ये वाला यहाँ पे कॉन्ग्रेचुलेसन्स लिखा आ जाएगा। वेट करना है आपको यहाँ पे। ओके गाइस, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरे सामने यहाँ पे कंफर्म लिखा आ चुका है, मैंने आपको बोला। और मेरे केस में अभी लगभग मैं दो से तीन मिनट इंतजार किया होगा, उसके बाद हमारे सामने कॉन्ग्रेचुलेसन्स का मैसेज आ चुका है, कंफर्म भी आ चुका है। और अगर मैं इस वाले बैक पे दिखाऊं तो यहाँ पे देखिए नॉट बुकड है। आपको क्या करना है, अगर आपको लगता है कि ऐसा ही है काफ़ी देर तक, एक बार रिफ्रेश आप कर दीजिए। रिफ्रेश करने पे लॉग आउट नहीं होगा, ठीक है। और जैसे ही कंफर्म होगा उसके बाद आपके पास मैसेज भी आ जाएगा, तो उसमें टेंशन आपको लेने की जरूरत नहीं है कि ये बुक नहीं हुआ, ये हंड्रेड परसेंट बुक होगा, प्रोसेस हो रहा होता है, ठीक है। तो बस आपको क्या करना है, ये इस तरीके का आपके सामने एक रिसिप्ट बन करके आ चुका है, जहाँ पे transaction ID, reference number, amount, आपका नाम, कंफर्म, आधार आईडी वगैरह लिखा हुआ है, डॉर्मेट्री, एसी, नॉन एसी, वो सारा कुछ यहाँ पे लिखा गया है। बस आपको क्या करना है, इसको आपको यहाँ से प्रिंट कर लेना है। इसको या तो आप अपने फ़ोन में डिजिटली सेव करके रख सकते हैं और वहाँ पे आप दिखा करके डॉर्मेट्री ले सकते हैं, या फिर आप इसका फिजिकल कॉपी कैरी कर ले, आप डिपेंड सारा कुछ आप पे करता है। आई होप कि आपको इस वीडियो में काफ़ी अच्छे तरीके से क्लियर हो गया होगा कि हम IRCTC का डॉर्मेट्री या फिर retiring room कैसे बुक कर सकते हैं। अगर फिर भी आपके मन में किसी भी तरह का कन्फ्यूजन है तो आप हमें नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं बहुत जल्द एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।